जय हिंद दोस्तों। आइए दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम आप लोगों को बताएंगे कि आप लोगों को बोर्ड परीक्षा 2023 आपको हिंदी में 95% कैसे लाना है। जी हाँ दोस्तों, हिंदी में 95% कैसे लाएं। दोस्तों अगर आप भी क्लास टेंथ में हैं और आपका एग्जाम 20 फरवरी को हिंदी का पेपर है और इस बार आप लोग अगर 400 नंबर लाना चाहते हैं तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि सभी सब्जेक्ट में अगर अच्छा नंबर आएगा तब ही आप लोगों को 400 पार नंबर होगा। और हम आप लोगों को आज बताएंगे हिंदी में 90 प्लस नंबर कैसे लाएं और 95, 95% आप लोग बिल्कुल ला सकते हैं और आप लोग बिना पढ़े भी 95% ला सकते हैं। और इस बार हिंदी में जो स्टूडेंट अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े हैं, बिना पढ़े हिंदी में 95% कैसे लाए। जी हाँ दोस्तों, आज हम आप लोगों को क्वेश्चन भी लेकर आए हैं और दिखाएंगे कि बोर्ड एग्जाम में हिंदी के पेपर में क्या-क्या पूछा जाता है। बोर्ड से पेपर को चुरा लाए हैं आप लोगों के लिए और आज आप लोगों को दिखाएंगे और साथ ही साथ बताएंगे कि हिंदी में क्या-क्या पूछा जाता है। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग हिंदी को हल्का में ना ले, क्योंकि आप लोग सोच रहे होंगे कि हिंदी तो दो चार दिन में पढ़ के हम अच्छा नंबर ले आएंगे, लेकिन ऐसा नहीं होगा दोस्तों। आप समय कम है और 20 फरवरी को आप सभी को हिंदी में 95 लाना है और इस बार 100 में 90 करके आना है, खाली हाथ उधर से नहीं आना है। हिंदी में झंडा गाड़ देना है 95 सभी सब्जेक्ट को। और हिंदी का पेपर जो है हमने बोर्ड से चुरा लाया है, बिल्कुल दोस्तों 100% वही पेपर है जो आज हम आपको दिखाएंगे, जो आपको 20 फरवरी को देखने को मिलेगा। तो जो स्टूडेंट अभी तक हिंदी में कुछ भी नहीं पढ़े हैं, आज के इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग हिंदी में 95 जरूर करिएगा। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि 20 फरवरी को हिंदी का जो पेपर होगा उसमें आपको 95% पक्का मार्क्स आएगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम आज आपको दिखाएंगे और बताएंगे कि हिंदी में आखिर कौन-कौन सा टॉपिक पूछा जाता है और क्या-क्या रहता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और आगे बढ़ने से पहले अगर हम आप लोगों को बता दें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि सभी सब्जेक्ट का वायरल पेपर और बोर्ड एग्जाम से संबंधित सभी टिप्स आप लोगों के पास मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे कि हिंदी का पेपर सर आपने कैसे बोर्ड से चुरा लाया, असंभव। लेकिन हम तो असंभव को ही संभव बनाते हैं, ये आप लोग अपने दिमाग में ठोक लें, ठीक है। असंभव को संभव बनाना मेरा काम है। तो चलिए पहले जो इंपॉर्टेंट है उसको समझते हैं। देखिए सबसे पहले आप जानते हैं कि आपको 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनाना होगा, ठीक है। 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा जिसमें से आपको 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनाना होगा और एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन एक नंबर का होता है, यानी 50 नंबर आपका ये हो गया, ठीक है। फिर देखिए आपको 4 गद्यांश पूछा जाता है, उसमें से आपको 2 गद्यांश बनाना होगा और प्रत्येक गद्यांश 10 नंबर का रहता है, तो आपका 20 नंबर यहां से आ गया। और हम आप लोगों को एक एक चीज क्वेश्चन भी दिखाएंगे, मेरे साथ बने रहिए अंत तक। फिर बोलिएगा कि सर हाँ इस बार हमको हिंदी में 95 आएगा।
देखिए आपको यहाँ पर निबंध, निबंध में आपको पांच निबंध रहेगा, किसी एक पर निबंध लिखना है और एक निबंध के लिए आपको दस मार्क्स आपको दिया जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए आपको आवेदन पत्र या बधाई पत्र आपसे पूछा जाएगा, ये पांच नंबर का पूछा जाता है और ये भी आप लोग बना के आइएगा। आवेदन पत्र कैसे लिखा जाता है हमने वीडियो बना दिया है, आप लोग नहीं देखे तो जाकर देख लीजिए। उसके बाद देखिए बुक से जो है पूरे किताब से जो आपका कहानी है, निबंध है, उससे आपको पांच प्रश्न बनाना होगा, यानी दस ग्यारह प्रश्न रहता है, हम आगे क्वेश्चन में दिखाएंगे। इसमें से आपको केवल पांच प्रश्न बनाना है, प्रत्येक प्रश्न दो नंबर का रहता है, यानी दस नंबर आपका ये हो गया। और लास्ट में आपका सप्रसंग व्याख्या रहता है और एक सप्रसंग व्याख्या है पांच नंबर का और यहां से आपका पांच नंबर हो गया, यानी आप ये सभी को जोड़िएगा तो टोटल आपका सौ मार्क्स का हिंदी का पेपर होता है। तो उम्मीद करेंगे कि आप लोग ये समझ गए होंगे कि हिंदी में आप लोगों को क्या-क्या तैयारी करना है और क्या-क्या पढ़ के जाना है। अब चलिए आप लोगों को क्वेश्चन दिखाते हैं और आप लोगों को बताएंगे कि कैसे कैसे सारा चीज करना है। आइए दोस्तों, ऑब्जेक्टिव तो आपका सौ ऑब्जेक्टिव रहेगा ही रहेगा और ये आपका वही पेपर है जो बोर्ड के द्वारा चुरा कर लाया गया है। बिल्कुल नहीं घबराइए, आप लोग सोचिए नहीं कि कैसे बोर्ड से चुराया गया है। अब ये सिर्फ आप लोगों को पढ़ने का समय है, आप लोग केवल पढ़िए और इस बार हिंदी में पचानवे प्रतिशत लाके हमको बताइए, ठीक है। देखिए सबसे पहले देखिए ऑब्जेक्टिव तो रहेगा, उसको हम छोड़ दिए हैं। सबसे पहले आगे हम आएंगे, देखिए गद्यांश बोला गया है कि निम्नलिखित गद्यांश में से एक गद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दें। और आप जानते हैं कि ये गद्यांश जो है दो गद्यांश रहेगा, ठीक है, यानी पांच क्वेश्चन रहेगा गद्यांश में, दो नंबर का दस नंबर ये हो गया, ठीक है। अब देखिए गद्यांश तो इतना आसान है, तो इसमें आपको क्या होता है, केवल पढ़ना है। गद्यांश में जो है आंसर इसी में रहता है, केवल आपको इसमें से आंसर लिखना है। अगर सौ परसेंट आंसर आप लोग सही लेना चाहते हैं, ठीक है, और आप लोग को अभी तक गद्यांश बनाने के लिए नहीं आता है तो कमेंट कीजिएगा, हम आपको ऐसे वीडियो बना दिए हैं, फिर आप लोगों को अलग से एक वीडियो बना के देंगे। तो गद्यांश में आपका जो है क्वेश्चन का आंसर इसी में रहता है, इसमें से चुन चुन के आपको केवल लिखना है, ठीक है। देखिए फिर उसके बाद आगे जो है हमारा आगे जो क्या रहेगा उसको देखते हैं। देखिए दोस्तों गद्यांश में जो है आपका इस तरह से पांच क्वेश्चन रहेगा, नीचे जो दिया गया है गद्यांश को ऊपर पढ़ लेना है और जो भी यहाँ पर दिया गया है कि समय किसके द्वारा दिया हुआ मूल्यवान उपहार है, इसका आंसर आपको जो हम ऊपर बताए थे गद्यांश उसी में दिया रहता है, केवल आपको उसमें से चुन चुन के लिखना है। तो यानी कि एक दो तीन चार पांच ये गद्यांश हो गया और ये दो नंबर का रहता है, दस नंबर आपका यहां से कंप्लीट हो गया, ठीक है। फिर इसके बाद एक और गद्यांश पूछा जाएगा, उसको हम देखते हैं। अब देखिए दोस्तों दो नंबर में भी गद्यांश है, यानी कि पहला वाला जो गद्यांश बताए थे उसमें दो गद्यांश रहेगा, उसमें से भी एक ही बनाना है। दूसरा गद्यांश में देखिए बोला गया निम्न निम्नलिखित गद्यांश में से किसी एक गद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दे। प्रत्येक प्रश्न दो अंक का होगा, जैसा कि यहां पर लिखा गया है प्रत्येक प्रश्न दो अंक का होगा। अब देखिए यहां पर जो गद्यांश दिया गया है इसका आप एक बार आपको रीड करना है, एक बार पढ़ लेना है और इसी में जो है क्वेश्चन का आंसर छुपा है। तो अब चलिए हम आप लोगों को क्वेश्चन दिखाते हैं। दोस्तों आप फिर से देखिए, दूसरा गद्यांश में भी आपको पांच क्वेश्चन दिया गया है। प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपको दो अंक निर्धारित किया गया है। और दोस्तों हम बता दें, इस बार अगर 20 फरवरी को हिंदी में 100 में 100 करना चाहते हैं तो आप लोग कर सकते हैं। अभी जो भी शेष समय है, आप इतने कम समय में हिंदी में क्या क्या पूछा जाता है हमने तो बता ही दिया है। सभी पर अगर वीडियो लेना चाहते हैं सभी टॉपिक पर, तो आप लोग एक बार कमेंट कीजिए, सभी टॉपिक पर हम अपने अंदाज में बताएंगे। और इस बार हिंदी में सौ में सौ करना है, मैथ्स में भी सौ में सौ करना है। वायरल पेपर आ चुका है, तैयारी करते रहिए और इस बार 400 पार करके दिखाना है। तो देखिए इसमें भी बोला गया है कि सूरज पर धब्बों का एक चक्र कितने वर्ष का होता है, तो इसका आंसर कहां मिलेगा, तो ऊपर जो हम आपको गद्यांश बताए थे दो नंबर में, उसी में आपको दिया गया है, उसमें से आपको केवल चुन चुन के लिखना है। यानी कि एक दो तीन चार पांच दिया गया है, दस नंबर आपका ये हो गया, ठीक है। फिर देखिए आगे आपको क्या पूछा जाएगा। आइए दोस्तों तीन नंबर में देखिए, जैसा कि हमने आपको बताया कि निबंध पूछा जाता है और निबंध देखिए बोला गया है निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर दिए गए संकेत बिंदु के आधार पर लगभग आपको इतने ही शब्दों में लिखना है, अढ़ाई सौ से तीन से तीन सौ शब्दों में निबंध लिखना है, ठीक है। और ये निबंध जो है दस नंबर का रहता है। निबंध बहुत ही आसान होता है और आप लोग खुद से भी निबंध एक बार अगर समझ गए तो उसके बाद कोई भी निबंध आप लोग आसानी से लिख सकते हैं। और आप लोग निबंध पर वीडियो लेना चाहते हैं तो जरूर कमेंट कीजिएगा, इंपोर्टेंट जितना भी निबंध होगा हम आप लोगों को बता देंगे। तो देखिए निबंध में आपको क नंबर में दिया गया है एक, फिर नीचे देखिए ख नंबर में दिया गया है समाज सेवा, फिर आगे देखिए ग नंबर में ग नंबर में दिया गया है दोस्तों पर्यावरण दिवस पर, फिर घ नंबर में आपका दिया गया है कंप्यूटर पर, ये चार नंबर हो गया, ठीक है। और एक निबंध और पूछा जाता है, और ये दोस्तों आपका पांचवा निबंध है। यहां पर पांचवा निबंध है, दिया गया है कि अनुशासन हीनता पर आपको निबंध लिखना है, यानी कि जो भी हमने पांच बताया इसमें से किसी एक पर ही निबंध लिखना है और आपको दस नंबर यहां से मिल जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद हमने आपको बताया कि चार नंबर में क्या पूछा जाता है, तो इसमें देखिए आपको बोला गया है कि अपने छोटे भाई को अच्छे अंक से उत्तीर्ण होने की खुशी में बधाई पत्र लिखें, और इसी में आपको हो सकता है आवेदन पत्र भी आपको लिखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहां से आपको पांच नंबर मिल जाएगा। उसके बाद देखिए नीचे पांच नंबर में जाइएगा तो इसमें दिया गया है कि किन्हीं पांच प्रश्नों के उत्तर जो है लगभग 20 से 30 शब्दों में दे, और ये पांच शब्द जो है प्रत्येक प्रश्न जो होगा दो नंबर का होगा। ये आपका बुक से दिया रहता है कि मनुष्य जीवन से पत्थर की क्या समानता और विषमता है, अभिनव शीर्षक पाठ के आधार पर उत्तर लिखें, ठीक है। तो ये आपका जो है बुक से पांच क्वेश्चन रहता है, उसको भी दिखाते हैं। पांच क्वेश्चन में देखिए ख नंबर में दिया गया है, फिर तीन नंबर में है, फिर चार नंबर में ये क्वेश्चन है, फिर पांच नंबर में ये है, छह नंबर में ये है, सात नंबर में ये है, फिर जो नंबर यहाँ पर आठ नंबर, नौ नंबर, दस नंबर, यानी कि आपको लगभग दस क्वेश्चन आपको यहाँ से पूछा जाएगा। केवल पांच ही प्रश्न आपको यहाँ से बनाना है। और 20 फरवरी को आपको यही पेपर देखने को मिलेगा, वायरल पेपर है। इस बार अगर इस पूरे हिंदी का पेपर करना चाहते हैं तो कमेंट जरूर कीजिएगा, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सभी क्वेश्चन करवाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे आप लोगों को बताएंगे कि सप्रसंग व्याख्या कैसे पूछा जाता है। अब आइए दोस्तों छह नंबर में जैसा कि हमने आपको बताया कि निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर लिखिए और शब्द सीमा बोला है एक सौ में, और ये जो है सप्रसंग व्याख्या है पांच नंबर का रहता है, ठीक है। और सप्रसंग व्याख्या में आपको ये क ख दिया गया है और नीचे आपका प्रश्न है, आपको इसको सॉल्व करके बनाना है। दोस्तों उम्मीद करेंगे कि आप लोगों को सप्रसंग व्याख्या आता होगा। अगर नहीं आता है तो जितने भी स्टूडेंट हैं मेरे प्यारे दोस्त, कमेंट जरूर कीजिएगा कि सर हमको सब सप्रसंग व्याख्या नहीं आता है, हमको इस पर एक वीडियो दीजिए, तो हम आप लोगों को वीडियो देंगे। और इस बार 20 फरवरी को दोस्तों याद रखिए, 20 फरवरी को अगर आप लोग हिंदी में 100 में 100 करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं, और आप लोग इस बार 400 पार लेकर आइएगा, ये मेरा 100% दावा है। तो उम्मीद करेंगे दोस्तों आपको सारा चीज समझ में आ गया होगा कि किस तरह से हिंदी में तैयारी करना है, क्या क्या पूछा जाता है, हमने सारा चीज आपको डिटेल्स में बता दिया है। और इस बार आप लोगों को हिंदी में फोर के आना है 20 फरवरी को। तो दोस्तों अगर सारा चीज समझ में आ गया है और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सभी सब्जेक्ट का वायरल पेपर आप लोगों के पास पहुंचता रहे। तो मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।